जम्मू कश्मिर की पूरू सीयम और पीडीपी प्रमुक महभूबा मुफ्ती ने रवीवार को बैंगलूर में एलान किया है कि जब तक जम्मू कश्मीर में आर्टीकल 377 बहाल नहीं हो जाता वेविदान सबा चुनाओं नहीं लड़ेगी लेकिन उनकी पार्टी चुनाओं में अपना उमिद्वार उतारेगी मेभूबा ने बैंगलूर में पत्रकारों से चल्चा के दोरान करनाटक सरकार के शपत गरहन में कई दलों को न बुलाने पर कहा कि कांग्रेस को अभी और त्याक करना होगा वना लोगों के पास दूसरे विकल्प भी मौजुद हैं इतना ही नहीं उन्होंने बीजेपी पर आरुप लगाते वे कहा कि बीजेपी नहीं चाहती है कि देश में कोई विपक्षो जिस दर दिल्ली सरकार को शक्ती हिन कर दिया गया है वेसा सब के साथ होने जा रहा है जमो में होने वाला जी ट्वेंटी सम्मिट देश का इवेंट है लेकिन बीजेपी ने इसे हाईजेक कर लिया है उन्होंने लोगों को कमल से बदल दिया है जबकि लोगों को देश से जुड़ा होना चाहिए था किसी पार्टी का नहीं यह सारकी है जो इस शेतर में हमारे देश का नैतरत तो इस्तापित करेगा यहां सारक शीखर सम्मिलन क्यों नहीं होता ताकि हमारी समस्या का समाधान हो जम्मु कश्मिर का विशेश दरजा संगवाद का सबसे अच्छा उधारन है लेकिन अनुच्छे 370 को खतम करके राजजी को तोड़ कर कमजोर कर दिया गया चीन अब जम्मु कश्मिर के मामलों में हस्तशेप कर रहा है जो केवल पाकिस्तान करता था धारा 370 को हटा कर बीजेपी ने यही किया हमारे राज़ में सबसे ज़्यादा सेना है जा सुरक्षा के नाम पर हर रोज उत्पिडन और तलाशी हो रही है जम्मु कश्मिर अब खुली जेल बन गया है हमारे सभी पास्पोर्ट जब तकली गए हैं अगर यह उस परिवार के साथ हो सकता है जहां से मैं मुख्यमंत्री थी तो यह किसी के भी साथ हो सकता है इसली में धारा 370 बहाल होने तक विधान सभा चुनाओ नहीं लड़ूगी लेकिन मेरी पार्टी चुनाओ में उत्रेगी जब सबने हार मान ली थी तब करनाटक ने पूरे देश को उमीद की खिरंड दी करनाटक पिछले 5 साल नफरत और सामप्रताइक्ता की राजनीती से लड़ता रहा है लेकिन यहां के लोगों ने लोकतंत को फिर से मोका दिया अब सिध्धा रमया और डीके शिव कुमार घाव भरेंगे राहूल गांदी की भारत जोड़ो यात्रा ने करनाटक में जीत की नीव रखी कांग्रेस ने कई विपक्षी दलों को शपत ग्रण समारों में नहीं बुलाया कांग्रेस को और सेक्रिफाइस करना चाहिए नहीं तो लोगों के पास दूसरे विकल्प भी है क्योंकि भारत के विचारों को जिंदा रखने के लिए अन्य दलों की तुल्ला में कांग्रेस पर सबसे बड़ी जिम्मेदारी है दिल्ली में जो कुछ भी हुआ वो सभी के लिए एक वेकप कॉल है बिजे भी नहीं चाहेती कि कोई विपक्ष हो एल जी की शक्तियों को बरकरार रखने के लिए अध्यादेश लाकर दिल्ली सरकार को शक्ति हिन कर दिया गया है ये सब के साथ होने जा रहा है इसी के साथ बने रही है राज नमा डिवी के साथ दाने बाद